भारत के मनरेगा मजदूर के दीवाने हो गए पीएम नरेंद्र मोदी, जो बाइडेन भी करने लगे तारीफ। ऐसा किया कमाल कि पूरी दुनिया घुटने पर गिर आई। बर्तन धोता था तो लोग छोटू कहकर बुलाते थे, नीचा दिखाते थे, फिर गांव में करने लगा मनरेगा का काम, मिला मौका तो पूरी दुनिया को हिला दिया। भारत के इस बेटे पर गर्व कर रहा है पूरा हिंदुस्तान, सैल्यूट कर रही है पूरी दुनिया। कहानी ऐसी कि थके हुए इंसान में भी जोश भर दे। कहते हैं ना कि कुदरत के घर देर है अंधेर नहीं। अगर आपके पास चंद पैसे हो जाए तो आप किसी को भी अपने से कमजोर मत समझिए, क्योंकि ये वक्त का पहिया जब घूमता है तो कभी ना कभी किसी की किस्मत बनाता है और किसी की किस्मत बिगाड़ देता है। कल तक जिसे लोग छोटू के नाम से बुलाते थे, जो मनरेगा मजदूरी का काम करता था, जो अपना पेट पालने के लिए तपती हुई धूप में खुद को तपाता था, उसने वक्त के पहिए के साथ अपनी चाल को ऐसा बदला कि आज पूरी दुनिया उसके कदमों में गिर गई। भारत का तिरंगा पूरी दुनिया में ऐसा लहराया कि पीएम नरेंद्र मोदी उसके फैन हो गए। दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकत आज उसके नाम को जानने लगी। इस रिपोर्ट में कहानी उस भारत के बेटे की बताने जा रहे हैं, जिसको सुनने के बाद आपके अंदर कुछ करने की इच्छा जरूर पैदा होगी। कुछ करने को सोचेंगे आप, अगर नहीं सोचेंगे तो कम से कम इस भारत के बेटे को एक बार सैल्यूट जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसने जिस परिस्थिति में अपने आप को इतना ताकतवर बनाया, उस स्थिति में लोग दम तोड़ देते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि हम किस बेटे की बात कर रहे हैं, उसने ऐसा कौन सा तीर मार दिया जिसकी चारों तरफ चर्चा हो रही है। तो चलिए आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं। बता दें कि मंजू रानी और राम बाबू की जोड़ी ने उन्नीसवें एशियाई खेलों में बुधवार को पैंतीस kilometre race walk mixed team स्पर्धा में कांस्य पदक जीतकर भारत के पदकों की संख्या सत्तर के पार पहुंचा दी। राम बाबू ने दो घंटे बयालीस मिनट ग्यारह सेकंड में रेस पूरी की, जबकि मंजू रानी तीन घंटे नौ मिनट तीन सेकंड का समय निकाला। भारत पांच घंटे इक्यावन मिनट चौदह सेकंड के संयुक्त समय के साथ तीसरे स्थान पर रहा। वो स्वर्ण पदक विजेता चीन की टीम से चौंतीस मिनट तैंतीस सेकंड पीछे रहा। पैंतीस किलोमीटर रेस वॉक मिश्रित टीम में एक देश, एक पुरुष और एक महिला या दो पुरुष और दो महिला प्रतिभागियों वाली टीमें रख सकता है। पदक के लिए सर्वोत्तम दो समय मान्य होते हैं। चीन और जापान ने दो पुरुष और दो महिला वॉकरों के साथ प्रतिस्पर्धा की, जबकि भारत हांगकांग, चीन और इंडोनेशिया की एक एक जोड़ी उतारी थी। चीन ने पांच घंटे सोलह मिनट इकतालीस सेकंड के समय के साथ एशियाई खेलों में नया रिकॉर्ड बनाते हुए स्वर्ण पदक जीता, जबकि जापान दूसरे स्थान पर रहा। रामबाबू ने कोरोना लॉकडाउन के दौरान मनरेगा के तहत मजदूरी की। वो मिट्टी खोदने का काम करते थे। उस काम के बदले उनके पेट की भूख मिट जाती थी। लेकिन आप जरा सोचिए और आप अपने आसपास देखिए कि मजदूरों के साथ लोग कैसा बर्ताव करते हैं, किस नजर से देखते हैं। यही सब भारत के इस बेटे को ठीक नहीं लग रहा था। उसने कुछ करने की ठानी और उसने जो किया आज उसको देखने के बाद पूरी दुनिया उसके नाम का गुणगान गा रही है। यही नहीं, इससे पहले वाराणसी में वेटर के रूप में भी काम कर चुके हैं। हालांकि हालांकि उन्हें वो नौकरी नापसंद थी और उन्हें लगता था कि वेटर बनने से बेहतर है मिट्टी खोदना। पिछले साल नेशनल रिकॉर्ड बनाने के बाद रामबाबू ने कहा था, लोग वेटर के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते, वो उन्हें कमतर इंसान समझते हैं। जिस तरह से लोग मुझे छोटू और अन्य नामों से बुलाते थे, उससे मुझे बहुत बुरा लगता था। मैं जल्द से जल्द बाहर निकलना चाहता हूँ। खेल फिल्मों से प्रेरित होकर बाबू ने दौड़ना शुरू किया। पहले वो मैराथन करते थे, लेकिन दो हज़ार अठारह में घुटने की चोट के कारण रामबाबू के करियर पर ब्रेक लग गया। हालांकि उन्होंने हार नहीं मानी और बहुत जल्द रेस वॉकिंग सीखना शुरू कर दिया। दो हज़ार बाईस नेशनल गेम्स में रामबाबू ने नेशनल रिकॉर्ड अपने नाम किया।